सब्सक्राइब करें Pakistani Drama Sins चैनल को और दबाएं इस बेल के आइकन को ताकि आप हमारी वीडियो देखें सबसे पहले। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके एंटरटेनमेंट के लिए होती है, ना कि किसी एक्टर या डायरेक्टर की बुराई करने के लिए, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा दिल पर ना लें। Thank you. इस सीन में महापारा जब अपनी दादी के साथ बातें कर रही होती है तभी सोफे के ऊपर एक चादर और एक पर्स पड़ा होता है और फिर जब महापारा अपना सामान पैक करने लगती है तो वो दोनों चीज़ें यहाँ से गायब हो जाती हैं। हाजरा जब महापारा से मिलने के लिए जाने लगते तब हाजरा के दोनों हाथों में कोई भी चीज़ नज़र नहीं आती और फिर जब हाजरा चलकर महापारा के पास आती है तो हाजरा के हाथ में ये मोबाइल पता नहीं कहाँ से आ जाता है। और फिर जब हाजरा महापारा को अपने रूम से निकालने लगते तब हाजरा के ये वाले हाथ में कोई भी मोबाइल नज़र नहीं आता और हाजरा के दूसरे हाथ में भी कोई मोबाइल नज़र नहीं आता, लेकिन जैसे ही कैमरा दूर से भी लेता है तो हाजरा के हाथ में ये मोबाइल जादू से आ जाता है। महापारा यहाँ पर हाजरा को कॉल लगाती है।
और ये क्या?
अगर हम हाजरा के मोबाइल को गौर से देखें, इस पर कोई भी कॉल लगी हुई नज़र नहीं आती। लगता है हाजरा महापारा के साथ फ़ोन पर बात नहीं कर रही, बस ऐसे ही ड्रामे लगा रही है।
रियली?
सुहेल की माँ जब यहाँ पर हाजरा से बातें कर रही होती है तब ये दीवार पर लगी हुई पेंटिंग की साइड पर बैठी होती है, लेकिन जैसे ही कैमरा सामने से व्यू लेता है तो ये पेंटिंग के बीच में बैठी हुई नजर आती है। भाई लोग, वीडियो पसंद है तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर कर दो। ऐसी वीडियो मजीद देखने के लिए Pakistani Drama Sins चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।